जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, इसके वास्ते ये तन है, मन है और प्राण है।
जब कोई सैनिक शहीद होता है तो सोशल मीडिया पे दोस्तों हा हा करके रिएक्ट किए जाते हैं।
हमारे देश के अंदर जयचंद हमेशा सदियों से रहे हैं। ऐसे गद्दारों को जो ऐसा हंस रहे हैं उनको मैं कहना चाहता हूँ, और शासन प्रशासन को भी इन लोगों को चुन चुन के समाज के सामने लेके आना चाहिए।
दोस्तों हम इस समय सेना भवन के सामने खड़े हैं और ये तीन कामराज मार्ग है। यूपी चुनाव पे हम कवरेज कर रहे हैं, लेकिन जब हमारे जनरल साहब के बारे में सूचना मिली, हम Delhi पहुंचाए हैं। ठंड का मौसम होता है, जवान बॉर्डर पे रहते हैं, हमारी आपकी सुरक्षा के लिए वो ठंड में भी खड़े रहते हैं। क्यों ना हमने सोचा हम ये फ़र्ज आज निभाएं। सुबह का वक्त है, काफ़ी ठंड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मीडिया की तमाम गाड़ियाँ आना शुरू कर दिया है, तमाम गाड़ियाँ आने लगी हैं धीरे धीरे करके। और क्यों आ रही हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि ये तीन कामराज मार्ग है, सेना भवन है पीछे की तरफ, सेना भवन का कार्यालय है जहाँ पे जनरल साहब और अन्य सैनिकों की जो बॉडी है वो सुबह दस बजे तक यहाँ पे आम लोगों के दर्शन के लिए रखी जाएगी। लोग शहीद हुए, इनमें उनकी पत्नी भी शामिल थी। पिछले दो दिन से हम ये देख रहे हैं कि पूरा भारत गमगीन है। ऐसे में हम देख रहे हैं कुछ लोग आना भी शुरू कर दिए हैं। सर क्या नाम है, कहाँ से आए हैं सर?
आ, मैं सर आ, मेरा नाम लखन अहिरवार है और मैं एमपी से आया हूँ। और आ, जो ये दुर्घटना हुई है मैं उसके लिए आ, मतलब देखने के लिए आया हूँ कि जो ये बहुत ही हमारे देश के लिए बहुत बड़ी क्षति की बात है कि ऐसी दुर्घटना हुई है।
देखिए, कहा जाता है बच्चा जब बड़ा होता है तो ज़्यादातर युवा तैयारी करते हैं सेना में जाना है, और एक रोल मॉडल BipinRawat सर थे, सीडीएस थे, रोल मॉडल थे, सेना को मजबूत कर रहे थे।
बिल्कुल सर,
चाहे डोकलाम का मुद्दा हो, चाहे इधर सर्जिकल स्ट्राइक हो, सेना का मनोबल लगातार बढ़ा रहे थे और लगातार आंख में आंख मिला के बात कर रहे थे।
बिल्कुल सर।
तो क्या लगता है कितना बड़ा नुकसान है भारत के लिए?
ये मतलब भारत के लिए और युवाओं के लिए सर वो हमारे लिए बहुत प्रेरणा स्रोत थे और हम उनको देख कर के सीखते थे और उनको देख कर के काम करते थे और देश के लिए भी बहुत सारा काम करते थे।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब वो आज वो इस दुर्घटना में गए हैं तो हमको बहुत ही मतलब एक दुखद और अ, मतलब अ, अ, मतलब मन से रोना आ रहा है सर।
आहत है, मतलब आप ठंड है, लोग अपने घरों में अपने जो है रजाई के अंदर, कंबल के अंदर सोए हुए हैं, लेकिन आप यहाँ आ गए।
आ, बहुत आहत है सर।
आप क्या सोच के आए? कुछ लगा कि हमें जाना चाहिए? एक व्यक्ति जो बॉर्डर पे सैनिक हमारे लिए खड़े रहते हैं, हमें भी अपना फर्ज निभाने की बारी आ गई है।
सर बिल्कुल हमको लगा कि हम क्यों घर में सोएं, इतनी बड़ी दुर्घटना हो गई है और मुझे तो नींद नहीं आ रही थी, इसलिए मैं आया हूँ। और जब उनका जो अंतिम संस्कार हो गया, उनकी बॉडी आएगी तो मैं तो उनके दर्शन के लिए आया हूँ कि मतलब मैं देख सकूँ।
जो उन्होंने सेवा की, कहीं ना कहीं एक उनका जो दर्जा था वो कहीं ना कहीं बहुत ऊपर कर दिया, और आप यहाँ पे चले आए। आप ये बताइए कि ऐसा क्या क्या माहौल होता होगा उनके घर में, जिस तरह आप देखिए, आप आप भावुक लग रहे हैं मुझे, उन परिवारों पे क्या बीत रही होगी जो सैनिक जिन्होंने उनके परिवार वाले जनों ने अपने अपनों को खो दिया।
सर मैं तो ये तो कहता हूँ कि जब मैं इतना दुखी हूँ तो मुझे नहीं लगता सर कि वो मतलब उनके परिवार के ऊपर क्या बीत रही होगी सर। और आ, मैं बहुत आहत हूँ इस दुर्घटना से सर, बहुत दुखी हूँ सर।
मैं मैं आपकी भावनाएं समझ सकता हूँ। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, सुबह का वक्त है, कोहरा है और यहाँ पे कई लोग आ रहे हैं, हमारे साथ कुछ और लोग जुड़ रहे हैं। मैं लाइव अपडेट दे रहा हूँ, कोई भी मीडिया चैनल अभी उठ नहीं पाया है, लेकिन मैं उठ के अपने रावत सर को याद कर रहा हूँ और लोगों से बात कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है मैं एक छोटा चैनल हूँ, लेकिन मैं अपने देश, अपने जवानों के लिए सदैव खड़ा रहूँगा। आज हमारे साथ कुछ और लोग हैं। सर अपना नाम बताइए।
मेरा नाम आनंद है और मैं झांसी का रहने वाला हूँ मूलतः, यहाँ स्टडी करता हूँ मैं।
जी। जी। जी।
और
आनंद जी, क्या सोच के आप, सुबह का वक्त हो रहा है, लोग अपने घरों में सो रहे हैं, सैनिक हमारे चले गए, आप कैसे आ गए यहाँ पे?
जो लोग जो लोग हमें हम हमारे लिए हमेशा राह के भीषण ठंड में, बर्फ़ में, धूल में, धूप में हमेशा तत्पर खड़े रहते हैं, उनके लिए हम क्या सुबह नहीं आ सकते?
भावुक लग रहे हैं आप, आंखें भर आई आपकी। क्या ऐसा क्या क्या आप युवा हैं, आपके लिए कितना बड़ा ये नुकसान है?
कभी हमारे यहाँ हमेशा ही देशभक्ति, देश जीवन के बारे में बताया गया है। सेना हमारे लिए एक आदर्श के समान है। हमारे देश के CDS Rawat जी का देहांत हुआ, दुर्घटना हुई, ये दिल के बहुत नज़दीक ऐसा लगा कोई हमारे बीच के बहुत अपना कोई खास इंसान चला गया, जिसको हम अपनी मातृभूमि का यशगान गौरव बोलते हैं।
हम्म।
जैसे हमारे एक ज़माने छत्रपति शिवाजी महाराज थे, वैसे ही हमारे लिए CDS Rawat जी साहब हैं। और ये दुख भरा पल है, मेरे पास निशब्द हूँ। बात वही है कि जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, इसके वास्ते ये तन है, मन है और प्राण है, और हुतात्माओं के रुधिर से भूमि सस्य शाम है। धर्म का ये धाम है, सदा इसे प्रणाम है, स्वतंत्र है ये धरा, स्वतंत्र आसमान है। इसकी यान पे हजारों गंगा जमुना झूमती, इसकी यान पे अगर जो बात कोई आ पड़े, इसके सामने जुल्म के पहाड़ हो खड़े, शत्रु सब जहान हो, विरुद्ध आसमान हो, मुकाबला करेंगे जब तक जान में ये जान है। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। मेरा शत शत नमन, विनम्र श्रद्धांजलि।
मैंने, आप भावुक लग रहे हैं, लेकिन मैं आपसे दो तीन चीज़ें और पूछना चाहूँगा कि इतना ठंड का मौसम है, अन्य मीडिया चैनल अभी तक उठे नहीं हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगा जब कोई सैनिक शहीद होता है तो सोशल मीडिया पे दोस्तों हा हा करके रिएक्ट किए जाते हैं, उन पे कमेंट किए जाते हैं कि ये कर्मा बैक या कर्मा जो जैसा करेगा वैसा भुगतेगा, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
जी जी। हमारे देश के अंदर जयचंद हमेशा सदियों से रहे हैं। ऐसे गद्दारों को जो ऐसा हंस रहे हैं उनको मैं कहना चाहता हूं, और शासन प्रशासन को भी इन लोगों को चुन चुन के समाज के सामने लेके आना चाहिए, जिससे इनका पर्दाफाश हो। जो मातृभूमि के रक्षक जिनका दुर्घटनाग्रस्त देहांत हुआ, उनकी मौत पर जो लोग हंस रहे हैं वो देश के लिए गद्दार हैं।
दोस्तों, हम इस समय सेना भवन के सामने खड़े हैं और ये तीन कामराज मार्ग है, तो आप ये बताइए कि कुछ पंक्तियाँ कहना चाहेंगे उनके लिए।
शहीदों के चिताओं पर हर बरस लाएंगे मेले, वतन पर मर मिटने वालों को यही मुकाम होगा। आप देखिए, हम तो सुबह दौड़ते दौड़ते यहाँ से निकले तो हमने देखा कि चलो आज वहाँ चलते हैं, सुबह दस बजे का उन्होंने समय दिया है, ऐसा ना हो भीड़ भाड़ हो वहाँ, विषय हम लोग ना देख पाएँ। तो इस धरती को ही मैं प्रणाम कर लेना चाहता हूँ जहाँ वो आने वाले। ये धरती ही बहुत पुण्य होने वाली है। जहाँ शहीद आते हैं, जहाँ सैनिक आते हैं, जहाँ साधु संत आते हैं, वो धरती स्वर्ग से भी ज़्यादा मानी गई है। हमारे यहाँ बोला गया कि जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, और जो जन्मभूमि के लिए न्यौछावर होते हैं वे बहुत बड़े व्यक्ति कहते हैं।
दोस्तों, आप
देवताओं को भी, देवताओं से बढ़कर उनका सम्मान किया जाता है। देवता भी कहते हैं जो अपने देश का नहीं हो सकता, जो अपने माँ बाप का नहीं हो सकता, उसका देवलोक में भी कोई स्वागत नहीं होता। और जो गद्दार हैं, जो हंस रहे हैं, देश के गद्दारों को आने वाला समाज, आने वाला देश का युवा पहचान चुका है, पहचानेगा और उनको हर जगह बर्खास्त किया जाएगा।
दोस्तों ये भाव देख रहे हैं, ये एक युवा का अपने देश के सैनिकों के प्रति भाव है, प्यार है, सम्मान है जनरल साहब को, उनकी यादों को, उनके द्वारा किए गए कार्यों को एक युवा भुला नहीं पा रहा है। धरती को प्रणाम कर रहा है, उस भूमि को प्रणाम कर रहा है जहाँ पे उनका पार्थिव शरीर लाया जाएगा। दस सुबह दस बजे, आज अभी से मात्र दो चार घंटे बाद उनका शरीर यहाँ पे आ जाएगा, अंतिम दर्शन के लिए आ जाएगा। और युवा जो कि मध्य प्रदेश से आया है, कोई झांसी से आया है, इतने दूर दूर से लोग, ये देश प्रेम हमें जोड़ता है, ये राष्ट्रवाद हमें जोड़ता है, हमें एक करता है। कोई जाट है, कोई गुज्जर है, कोई ब्राह्मण है, कोई ठाकुर है, कोई खटिक है, लेकिन जहाँ देश की बात होती है हम सब एक हो जाते हैं। ये हमारी ताकत है और वही ताकत ये युवा दिखा रहे हैं। और कुछ लोग हमारे साथ हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम हरिओम है।
हरिओम जी, ठंड के मौसम है, लोग अपने घरों में सो रहे हैं, क्यों आप आए यहाँ पे?
सर मैं हरियाणा पानीपत से हूँ और मैं जी और मेरा मन था सर भर्ती करने होने का फ़ौज में।
पानीपत से आए हैं आप? जी जी।
और मैंने सर की एक वीडियो देखी थी सर, उन्होंने बोला था कि भाई अगर आप इंडियन आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए ये इंडियन आर्मी कोई नौकरी नौकरी जैसी कोई चीज़ नहीं है कि नौकरी आपको करनी है तो आ जाओ यहाँ पे, पैसा के चक्कर में आ रहे हो।
हम्म। नौकरी जी।
इंडियन आर्मी में आपको अपना तन और दिमाग दोनों चुस्त दुरुस्त रखने पड़ेंगे और खून पसीने की तरह यहाँ पे आपको काम करना पड़ेगा, तब आप यहाँ पे सर्वाइव कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
हमारे जनरल जो CDSBipinRawat सर हैं और उनके साथ जो तेरह जवान थे, एक अभी अभी आईसीयू में भर्ती हैं जो पायलट थे, तो इन्होंने सर लाइन ऑफ ड्यूटी पे ही अपना जो है जो मतलब कमांडर जो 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 मतलब जो हेड है वो देखिए उन मतलब ये जो छोटे सिपाही होते हैं उनको जो उनका लेवल होता है वही हमारे जो सीडीएस है उनका ही लेवल है कि वो भी ड्यूटी पे ही शहीद हुए हैं।
हाँ हाँ। वरुण सिंह जी अभी एडमिट है जी।
ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ डेस्क पे बैठे रहते हैं और अंदर बैठ के बस कलमें चलाते रहते हैं। इंडियन आर्मी ने हमेशा यही मिसालें दी हैं कि जो इनके हेड होते हैं वो लाइन ऑफ ड्यूटी में शहीद होते हैं। और सर मैं तो इनकी वीडियो देख के ही इंस्पायर हुआ था और सर ये देख के सर थोड़ा सा हिल गया हूँ मैं कि मतलब कल मैं खुद बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं।
आ शौकीन था, मतलब विश्वास नहीं हो रहा था कि ऐसा सब कुछ हो सकता है।
मैं कल सर जब देख रहा था तो मेरे को एक बार को तो ये हो रहा था कि नहीं नहीं हुआ होगा, बिपिन सर रह गए होंगे कुछ, बिपिन सर बच जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है।
सभी को ये कामना थी कि ईश्वर उनको बचा ले, कोई कह रहा है बाबा केदार उन्हें बचा ले, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया।
हाँ। जी। मैं मैं तो सर यही चाह रहा था कि मतलब ऐसी एक न्यूज़ आ जाए कि बिपिन सर बच गए हैं और जो भी फौजी हैं उनको थोड़ी बहुत छोटी मोटी चोट आई होगी।
हाँ,
हाँ हादसा बहुत बुरा था, कुछ पता नहीं क्या समझ नहीं आया मुझे भी कि बिपिन सर कोई छोटे अधिकारी तो नहीं है, उनके जब वो जा रहे हैं हेलीकॉप्टर में जा रहे हैं तो उनके लिए मौसम वौसम की सभी की जानकारी होनी चाहिए थी। हम तो यहाँ पे अब सर इसलिए आए हैं कि पालम तो नहीं जा पाए थे सर हम, अब यहाँ पे आज उनका शरीर लाया जाएगा सर सुबह, तो हम अंतिम दर्शन ही उनके कर लें।
ये भाव है आपके।
जी सर।
दोस्तों, कोई पानीपत से आया है, कोई हरियाणा से, कोई झांसी से आया है। ये भाव, ये भाव भावुक करने वाला है। सीडीएस साहब एक रोल मॉडल थे युवाओं के। मैं रोजाना देखता हूँ रोड पे बच्चे दौड़ लगाते हैं, अपनी मंजिल पाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, और सीडीएस साहब उनके लिए बहुत बड़ी ताकत थे। पूरे भारत को उन्होंने एक गौरव प्रतीत कराया था, गौरवान्वित किया था। और आप देखिए, सुबह का वक्त है, धीरे धीरे लोग आना शुरू हो रहे हैं। इतना प्यार, इतना सम्मान, आंखें भर आ रही हैं लोगों की। जमीन को प्रणाम करने, इस सेना भवन जो पीछे सेना भवन है, इस जमीन को तीन कामराज मार्ग पे हम खड़े हैं, जहां पे इनका पार्थिव शरीर आएगा और इस भूमि को प्रणाम किया जा रहा है युवाओं द्वारा। ये वीडियो आप सब भी देख रहे होंगे, शेयर कीजिएगा। जो हंसते हैं सैनिकों के शहीद होने पे, मजाक उड़ाते हैं। सैनिक देश के लिए लड़ता है, वो जाति नहीं देखता।
हमें आपको ये समझना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लोग तक पहुँचे इन युवाओं की बात। मध्य प्रदेश से आए हैं, बताइए आप क्या पड़ी थी इनको आने की यहाँ? सिर्फ आप अपने देश के लिए, अपने सैनिकों के लिए आए हैं, बहुत बड़ी बात है अपने आप में। मैं लगातार अपडेट देता रहूँगा। मुझे यूपी चुनाव भी कवरेज करना है, लेकिन उससे बड़ा जो क्षति हुई है उसकी भरपाई तो नहीं की जा सकती, लेकिन वहाँ मौजूद उस मिट्टी को प्रणाम किया जा सकता है। मैं प्रणाम करता हूँ इस धरती को। जनरल साहब, आपने हम सब का सर फक्र से ऊंचा कर दिया है। मैं चाहूँगा आप सभी बंधु सैल्यूट मारिए एक जनरल साहब के लिए, सैल्यूट कीजिए जनरल साहब को। आखिरी विदाई हमारी तरफ से, जेटी न्यूज़ की तरफ से। जनरल साहब आप हमेशा हमारे साथ हैं, हमेशा हमारी ताकत बन के रहेंगे, है ना? एक बार जय हिंद,
बिल्कुल।
जय हिंद,
जय
भारत माता की जय,
माता की जय,
जय।
वंदे
मातरम
मातरम
वंदे
मातरम
मातरम
वंदे
मातरम।
मातरम।
जय हिंद दोस्तों। पूरा चुनाव कवरेज कराएंगे, लेकिन ये चीज़ आपके लिए जानना ज़रूरी थी। आगे भी हम आपको रूबरू कराते रहेंगे। बहुत बहुत आभार, जय हिंद।